इसमें दो पार्ट आल्रेडी में बता चुका हूँ और इसमें हम लोग पूरे पार्ट के अंदर स्टड़ी कर रहे हैं कि संतान कैसी होगी, कब होगी, मेल होगी, फिमेल होगी, आपकी इज़त करेगी नहीं करेगी, ये पूरा स्टड़ी करने के लिए कंप्लीट तो पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि D1 और D9 चार्ट से किस तरीके से हम मोटा मोटी आडिया लगा सकते हैं कि संतान बनने के योग है या नहीं है फिर दूसरे वीडियो के नदर मैंने आपको बताया था कि कैसे हम लोग सब्तांशा चार्ट जो हमारा होता है में सब्तांशा चार्ट जो एक राश्टी के साथ बग बना के बनाया जाता है जो D7 चार्ट बोलते हैं जिसको जो कि संतान के लिए सबसे ज़रूरी बहाब होता है उसे कैसे बनाते हैं वो मैंने आपको बताया था कि मैनोली कैसे उसको बनाया जाए without the help of computer और थर्ड चीज मैं आपको इसमें एक और चीज बताने जा रहा हूँ किस तरीके से अभी आपने पहले दिखा लिए योग कुंडली में D1 जो मैं पार्ट वन में बताया है कि जो योग बनने चीज इस संतान के लिए वो योग नहीं बन रहे नमबर वन जो बराया में डी नाइन में जो योग होने जी है वो भी नहीं बन रहे तो इसका मतलब यह नहीं कि चाइल्ड नहीं होगा तो उसके लिए कुछ और जरूरी भी है कि वो चीज भी चेक की जाती है तो उनको चेक करने के बाद ही हम लोग डिसाइड करते हैं कि चाइल्ड है यह नहीं है अच्छा यह क्या है ये दो पॉइंट है एक को बोलते हैं वीज़ फूट एक को बोलते हैं छेतर सुट BS और KS ये दोनों पाइंट mathematical derived points होते हैं और ये points जो है decide करते हैं कुली में कि जो माबाप है वो child पैदा करने के capable है या नहीं है तो ये points ये decide करते है male सी कुली जो होती है उसमें BS देखते हैं 20 foot देखते हैं और female सी कुली के अंदर 6 foot देखते हैं नहीं योग बन रहे हैं deny चेक करा तब भी आपके योग नहीं बन पारें संतान के और ये दोनों चेक करा इसमें भी negative अगर रिपोर्ट आती है तो it means के problem है तो आज मैं भी बताऊंगा कि 20 foot और 26 foot कैसे आप इस कुली में किसी में निकालेंगे तो इसके लिए बहुत simple principles हमारे बने हुए हैं कि जैसे आपको मैं example idea देता हूँ अहम किसी कुली के लिए 20 foot तो ये होता है summation longitude of Jupiter plus Venus plus Sun ये symbol है sum का मतलब longitudes Jupiter का longitude Venus का longitudes और Sun का longitude तीनों का longitude अगर जोड़ दें ये जोड़ने का मतलब होता है sum sign तो जो value निकलेगी तब आप कह सकते हैं कि आपका 20 foot क्या है मतलब वो derived points क्या आते हैं तो रहू के तो भी derived points होते हैं चंदरमा जो मार काटता है उसका प्रत्वी का तो इस तरह ये ये भी mathematical derived points होते हैं बी-एस तो बी-एस अब कैसे निकालें जैसे इसी कॉड़ली पर example कॉड़ी है ये ये example कॉड़ी हमारी लगातार first lecture से चली आ रही है first part से इसमें घर हम 20 foot निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे देखे longitude of Jupiter Jupiter कहां पर है दस्वी राशी में है और 28 degree 8 minute का है तो कहने का बतलब हम लोग लिख सकते हैं कि 9 sign pass 28 degree 8 minute ये Jupiter रहा गया अब इसके अंदर हम जोड़ेंगे Venus Venus अगर आप जोड़ें तो Venus कितना है 2 degree 8 minute है लेकिन 10-1 sign में है मकर राशी में है तो इसको 9 sign pass करा 2 degree ये 18 minute हो गया इसके बाद सन सूरिय लिया सूरिय कहां पर है हमारा सूरिय हमारा है 2 degree 56 minute का ये भी इसी राशी में है मकर राशी में है तो ये भी 9 sign pass 2 degree 56 minute का आएगा इसका total करेंगे तो हमें मालूम चलेगा कि हमारा 20 foot कहां बैठता है तो इसके लिए मैं आपको example पहले के 36 foot की बतायता हूँ जो कि इस कुड़ी के अंदर ये हमारा भी साबित हो जाएगा कि क्या जिनकी एक कुड़ी है वो they are capable कि माता या पिता बन सके तो ये क्योंकि एक female की कुड़ी है ये वाली तो उसके लिए मैं बताता हूँ तो इनके लिए हम लोग निकालते हैं ये formula आपने note के लिए ऐसे total करते हैं वो मैं आपको example दिखाता हूँ फिर उसका इनके लिए हम निकालते हैं 6-30 foot KS KS क्या होता है ये होता है summation ये भी longitude of Jupiter Jupiter का longitude लो फिर Mars का मंगल का longitude लो और फिर Moon का longitude लो इन तीरों के longitude को जोड़ो तो summation का मैंने बताया ये sum का चिन है यानि इन तीनों को longitude जोड़ने के बाद तीनों का योग करें तो जो हमारा आएगा वो 6-30 foot आएगा आप जैसे मैं इसमें आपको calculation करके दिखाता हूँ Jupiter का longitude देखिए Jupiter हमारा 9 sign pass 28 degree 8 minute है क्योंकि दस्वी राशी में है तो 9 sign pass लिखेंगे इसको 28 degree 8 minute का है तो 28 degree 8 minute longitude हो गया पूरस का फिर longitude of Mars मंगल का longitude देखिए मंगल आपका 7 राशी में है यानि 6 sign pass और कितनी degree है 26 degree 38 minute का तो 26 degree 38 minute ये 0,8 minute हो गया ठीक है ये हमारा Mars आ गया अब आईए longitude of moon moon क्या है हमारा moon हमारा यहां पर है 12 राशी में तो सिंपल बात है तो 11 sign pass आएगा लिखावा इसको यानि 11 sign pass हो चुके है 12 राशी में चंद्रमा हमारा है कितना है 23 degree 6 minute का तो ये 23 degree 6 minute चोड़ दिया इन तीनों का हम टोटल करते है तो जैसे हम टोटल करेंगे तो 9 और 6 पंद्रा और 11 26 तो ये आगया 26 sign pass 28 और 20 48 से 54 और 24 तीन सततर सततर डिगरी 38 और 46 और 6 52 52 minutes ये ही रोटल है आप लेट मी चेक दे रोटल कि ये ही रोटल है या कुछ और है जी ये ही रोटल है आता है इसका हाँ तो इसमें अब हम 9 sign pass 28 डिगरी 8 minutes 6 sign pass 26 डिगरी 38 minutes 9 sign pass ये हमारा है मून मून हमारा इहरी है येस तीज डिगरी 6 मिनट ठीक है बिल्कु ठीक है तो हमारा ये आ गया अब इसमें हम 77 डिगरी एक राश्य में कितने डिगरी होती है एक राश्य में होती है 30 degrees तो अगर हम यहां से 60 degrees minus करते हैं तो दो यहां जोड सकते हैं 30 degree की एक राश्य माइनस करते हैं दूसरी 30 degree की एक राश्य माइनस करते हैं तो इसको मिल सकते हैं 28 sign pass 17 degree 52 ये हमारा आ जाएगा 28 sign pass 17 degree 52 ये हमारा इसके अंदर आ जाता है टोटल इसका अब जब ये टोटल आ गया तो इससे हम क्या चीज़ चेक करें अब 28 sign pass को अब चेंज की जिए जब तक घटाईए 12 इसमें से जब तक कि ये 12 से कम ना हो जाए तो सीधा 12 घटाईए तो पहले 16 sign pass आ जाएगा फिर 12 घटाईए तो 4 sign pass आ जाएगा तो 4 sign pass 17 degree 52 मिनट ये value हम इसको बोल सकते हैं 4 sign pass का मतलब हो गया 5 विराशी है ये odd sign आ गया तो odd sign होने की वएसे अगर female की कुंडली हो चेत्र स्फुट और साइन में आ गया चेत्र फुट आ रहा है हमारा चार sign pass 17 degree 52 मिनट का अगर वो खेत्र स्फुट है वो even sign में होना चाहिए अगर even sign में है तो वो child को yes करता है और even sign में नहीं है तो child में problem बताता है और males के अंदर odd sign है तो यह child को yes करता है और साइन नहीं है तो even बताता है तो यह चीज़ के अंदर हमें ध्यान देने वाली रखनी है और इसके बाद अब हम लोग क्या करेंगे तो यह हमने दिखा कि हमारा छेत फुर्स जो है वो odd sign में आ गया तो अब इसको हम चेक करेंगे तीन चार्ट्स के अंदर तीन चार्ट्स में हमें चेक करना है इसको एक चेक करना है कि D9 में यह कहां जाएगा यह राशी और D7 में यह राशी कहां जाएगी है वो हम लोग को निकालना है इसके अंदर तो अब देखें D9 में देखर हम देखें नमान शाट के अंदर तो चुकि यह कौन सा साइन है यह आपका है फिर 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 हमारी चलती है यह आपको मालूमी होगा यह साइन का साइन है जिने म्यूटेबल और इस्तर के साइन हम लोग बोलते हैं यह इस्थिर साइन हमारा शो करता है तो नमान्ष कुंडली में यह ध्यान रखिए कि अगर इस्थिर साइन है तो काउंटिंग नवी राशी से स्टार्ट होगी काउंटिंग स्टार्ट नवी राशी से यह इस्थिर साइन है तो इन डी नाइन काउंटिंग विल स्टार्ट फ्रॉम नाइन्थ साइन नाइन्थ साइन का क्या मतलब हुआ यह बदाता हूँ 9 साइन देखे ये 5 वर नमबर साइन है सिंग ये 5 नमबर साइन है सिंग इससे नवा कौन सा हुआ 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, और 1 इससे नवा स्थान हुआ हमारा 1, क्यों तीन देखे न 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इससे नवी राशी हमारी आवी एक तो कौन्टिंग स्थाट होगी मेर्स से और कौन्टिंग कहां तक जाएगी वो देखना है अब कौन्टिंग कहां तक जाएगी तो इसके लिए देखिए कि आपका जो ये इसकी वेल्यू है, वो कितनी है 17 डिगरी 52 मिनिट की है तो नमान शार्ट के अंदर एक पार्ट केतना होता है 3 डिगरी 20 मिनिट का P1 होता है 3 डिगरी 20 मिनिट क्योंकि 30 डिगरी पार्ट के 9 पार्ट के आते यह 30 डिगरी हो गया P2 हमारा 6 चालिस हो गया P3 हमारा हमारा यह हो गया आपका 20 वो जोड दिये तो 10 डिगरी हो गया 4 पार्ट हमारा हो गया 13-20 तक 5 पार्ट हमारा हो गया 16-40 तक और 7 चटा पार्ट हमारा हो गया 3 हो जोड दिये 30 यानि की 20 डिगरी तक और ऐसी 7 ऐसी 8 वह ऐसा 9 तो हमने देखा था कि हमारी जो छेतर सुट की वैल्यू आई थी वो आई थी 4 साइन पास 17 डिग्री 12 मिनट यानि ये और साइन आया था और ये इस्थिर राशी थी तो इस्थिर राशी को नमांश में चेक करने के लिए कि ये नमांश में कहां गया होगा हम बेसिकली लोकेट कर रहे हैं कि जो छेतर सुट है हमारा केस है ये केस नमांश में कहां पर गया दीवन में तो आ गया दीवन में तो ये दिखा दिया कि केस हमारा ये पासवी राशी में आ गया तो यहां केस आ गया डीवन में तो हमारा यह केस यहां आ गया लेकिन नमाश में कहा गया है वो हमें देखना है तो डीवन के हिसाब से यह केस यह और साइन आ रहा है था इसलिए फिमेली गुंडली में और साइन का मतलब होता है नेगेटिव कि वो चैल्ड को प्रामिस नहीं करता अब नमाश में हम चेक करेंगे कि क्या जो हमारा यह केस है छेत्रिस फुट है वो यहां भी और साइन मारा है यहां इविन साइन मारा है तो हमने बताया कि जब इस्थिर राशी होती है इस्थिर राशी में काउंटिंग स्टार्ट होती है नवी राशी से राशी है पांशी नमबर सिंग राशी तो सिंग से नभी राशी हमारी मेश हो गई तो मेश से काउंटिंग स्टार्ट होगी कहा तक स्टार्ट होगी कितने पार्ट तक 17 डिगरी 22 मिनट का है तो 17 डिगरी 22 मिनट हमारा कहा आता है छटे पार्ट में सोले डिग्री चालिस मिनट से 20 डिग्री तक छटे पाट में आता है तो यहां से 6 तक 6 तक कांटिंग करेंगे यहां से तो एक दो तीन चार पाँच छे यानि कर्णियराशी तो D9 में यह इवन साइन महा गया तो अब यह देखिए आपके D9 में यह इवन साइन महा गया इसका मतलब क्या है कि फिमेली कुंडली में अगर KS इवन साइन में हो तो चाइल्ड प्रॉमिस करता है D1 में KS उनका और साइन में आ रहा था वहाँ चाइल्ड प्रॉमिस नहीं हो रहा था बर नामाश कुंडली के साब से इनका चाइल्ड प्रॉमिस हो रहा है क्योंकि यहाँ पे KS इवन साइन में है इसके बाद हम निकालेंगे यह चेक करेंगे कि सब्तांच में यह कहा गया अच्छा आप D7 का देखने के लिए अगर हम लोग देखना चाहें इसको D7 का तो 4 डिगरी 17 मिनट का एक पार्ट होता है मैं पार्ट बना लेता हूँ यहाँ पे ताकि आपको समझने में असानी रहे एक पार्ट 4 डिगरी 17 मिनट दूसरा पार्ट 0 से 47 का होता है दूसरा हमारा 8 डिगरी 34 मिनट तक का हो गया तीसरा पार्ट हमारा 12 डिगरी 51 मिनट का हो गया पाच्वा पार्ट हमारा 16 डिगरी 68 मिनट होगा तो 17 डिगरी 8 मिनट का हो गया और इसके बाद इससे वाला पार्ट अगला वाला पार्ट हो गया हमारा 21 degree 25 मिनट और ऐसी चटा पार्ट और ऐसी साथ पार्ट चलेगा हमारा क्योंकि साथ पार्ट होते हैं इसके अंदर एक राशी को साथ भाव में डिवाइट के जाता है तो हमारा जो इसमें केस की value हमारी आई थी वो हमारी आई थी सतर डिगरी संथिंग आई थी हमारी value केस की इसमें अगर हम देखें जो हमने निकाली थी कि क्योंकि केस हमारा यहां odd sign में है तो counting कहां से start होगी मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में बताया था कि अगर odd sign है तो counting उसी राशी से start होगी यानि counting का हमारी सिंग राशी से ही start होगी same sign से पास से start होगी कहां तक जाएगी वो देखना है हम लोगों को क्योंकि हमारा केस सत्रे डिगरी आठ मिनट के आसपास है यानि इस पार्ट में आता है बारे से लेके सत्रे डिगरी आठ मिनट के आसपार्ट में तो यह आपका पांच चौथा पार गया छेटा सात्वा आठवा यानि यह आगया आपका स्कौर्पियो साइन और यह भी इवन साइन है आपका तो यह भी डी सेवन में इवन साइन में गया तो जब इन तीन चार्ट में से चैटर्प्ट जब को कि एकार तीन चार्ट में से दो चार्ट में इवन में है इप मिंस की यह कुंडली प्रॉमिस करती है चैयल्ट के लिए तो अगर डी 1 चार्ट या दिनाइन चार्ट प्रॉमिस भी नहीं कर रहा होगा और 20 फूट और 26 फूट वगरा जो भी है वो प्रॉमिस करते हैं इसके साफ से तो आप चुछेश्ट फूट होना चाहिए इवन साइन में लेडी सी कुंडली के लिए छीट फूट देखते हैं इवन साइन में हो तो प्रॉमिस निकल जाता है कि यह बताता है कि आपका जो माता है वो बच्चा पैदा करने योगी है या नहीं है तो इससे एक लिए होता है कि तीन चार्ट में इसे दो चार्ट में इवन साइन में छेट फूट गया है तो माता बच्चा पैदा करने योगी है तो यह सब चीज क्लियर हुए तो यहां तक यह सारा चीज क्लियर रहता है तो आशा करता हूँ यहां पर आपको समझ माया हुगा इससे आगे मैं आगया आपको और चीज बताऊँगा अगर इसमें भी नेगटिव जेट आते हैं इ आप लोग इसको सब्सक्राइब करते हैं और लोगों से भी बाकि अपने बित्रों से अपने फ्रेंड्स और किल गंदर भी उसको शेयर कराके सब्सक्राइब कराईएगा ताकि मेरा हुसलाफजाई मेरी बनी रहे थैंक यू धन्यवाद जैशी किष्णा